मुम्रा सील फाटा पर एक मोबाइल की दुकान में चोरों ने अपना हाथ साफ कर लिया है एक तरफ जहां क्रोना वाइरिस की वजह से लॉप डाउन है और दुकाने बंद है इस बंद दुकान में दो चोरों ने शटर का ताला तोड़कर मोबाइल ब्लूटूथ इत्याजी स सामानों की चोरी कर फरार हो गए मगर इनकी तस्वीर दुकान में लगी सीसी टीवी में कैद हो गई है आपको पता दे कि शील फाटा पर वीजय मोबाइल शॉप है जहां रात में दुकान का शटर का ताला तोड़कर दो चोर दुकान में घुस गए और ये दोनों चोर इत टीवी भी देख रहे थे मगर इसके बावजूद इन्हें कोई डर नहीं दुकान के मालिक प्रेम बहादूर गुपता ने बताया है कि दोनों चोरों ने चाइना मोबाइल और ब्रेंडेट मोबाइल घड़ी चार्जर पावर बैंक ब्लूटूथ स्पीकर मोबाइल डेमो और कैश करीब आठ हजार रुपे लेकर ये चोर दुकान से रफू चक्कर हो है हलाकि दुकान मालिक ने बताया कि लॉकडाउन होने की वजह से और मोबाइल वो दुकान से घर लेकर चले गए थे मगर इसके बावजूद अनुमानित करीब एक लाख रुपे से ज्यादा सा यहीं मैं होई हैं देखेसे रसमाइल शरेख यहीं रहाँ गश्यादा ने दुकांकि व्यार अर्यक्त चाइन होई हैं थे में हैं कि आंदे ने साङ्जा जाए नसांट पर दो धिक हैंना जालों व्याएट ते फोज़ों जाड़ ने पारश हैं दोस्ट थे से डीन अधर कंपनियों के 15 थे प्लस इस्पीकर थे छोटे-छोटे कंपनियों के थे तो अनुमारिस कितना मत्रकितने कामाल रहा होगा यह लंसम लंसम उच्छे एक लाग के आसपस में रहे होगा सर्थ क्या पुलिस को इसकी जानकारी दिया अपने पुलिस को बड़ पूल के हैं प नहीं मिल पाई थे तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्राड राइंग ताजा तकी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइ करें